Hey guys, welcome back to our channel finance karo की एक और नई वीडियो में आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। तो गाइस मैं हूं आपका भाई अनमोल और आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन से या फिर अपने कंप्यूटर से किस तरह से ये फ्लिपकार्ट का AXIS BANK CREDIT CARD अपने घर मंगवा सकते हो। तो भाई मेरे पास ये ये फ्लिपकार्ट का AXIS BANK CREDIT CARD जो कि मुझे हाल ही में रिसीव हुआ था और इसकी लिमिट अब हो चुकी है दो लाख रुपए की। जी हाँ दोस्तों, इसकी लिमिट अब दो लाख रुपए की हो चुकी है। तो इस दो लाख की लिमिट वाले CREDIT CARD को आप कैसे APPLY कर सकते हो, क्या क्या इसके फायदे हैं, ये सब मैं बताने वाला हूं। तो वीडियो को पूरा देखना, पसंद आए तो मुझे कमेंट करके बताना। तो गाइज यहाँ पर हम आ चुके हैं अपनी पीसी की स्क्रीन पर। आप चाहें तो इस वेबसाइट को अपने मोबाइल फ़ोन में भी खोल सकते हैं। इसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो जल्दी से डिस्क्रिप्शन में जाकर जैसे जैसे मैं बता रहा हूँ वैसे वैसे फॉलो कीजिए, आपको CREDIT CARD गारंटीड मिल जाएगा, इस बात की मैं आपको गारंटी देता हूं। तो यहां पर सबसे पहले आपसे पूछ रहा है क्या आप एक्सिस, AXIS BANK के एग्जिस्टिंग कस्टमर हैं। तो अगर मैं AXIS BANK में पहले से मैंने खाता खोल रखा है तो मैं यस पर क्लिक करूंगा, अदरवाइज मैं नो पर क्लिक करूंगा। ठीक है, तो मैं यहाँ पर नो पर क्लिक कर देता हूँ। तो यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है CREDIT CARD ऑनलाइन एप्लीकेशन। यहाँ पे CREDIT CARD को हम ऑनलाइन APPLY कर रहे हैं तो उस चीज़ के लिए एप्लीकेशन फॉर्म हमें भरना पड़ेगा। जहाँ पर सबसे पहले आपको डालना पड़ेगा आपको मोबाइल नंबर जो कि आपके आधार कार्ड से लिंक होना चाहिए। तो यहाँ पर मैं अपना मोबाइल नंबर डाल देता हूँ। तो यहाँ पर मैंने अपना मोबाइल नंबर डाल लिया है। यहाँ पर अब हम डालेंगे अपना पैन कार्ड नंबर। जो भी मेरा पैन कार्ड नंबर है वो मैं यहाँ पर डालूंगा। तो गाइज यहाँ पर मैंने पैन कार्ड नंबर डाल दिया है और यहाँ पर मुझे अपने एरिया का पिन कोड डालना है। मैं मुरादाबाद में रहता हूँ तो मेरे एरिया का पिन कोड ये है। आप यहाँ पर भी रहते होंगे तो वहाँ का पिन कोड आपको यहाँ पर डाल देना है। फिर सबसे इंपॉर्टेंट बात होती है यहाँ पर आपकी नेट एनुअल इनकम, आपकी एनुअल इनकम, सालाना इनकम कितनी है, आप कितना पैसा सालाना कमा रहे हैं, ठीक है, तो वो आपको यहाँ पर डालना है। तो मैं यहाँ पर डाल देता हूँ एक नंबर, ठीक है, मैं यहाँ पर डाल देता हूँ कि मैं साढ़े तीन लाख रुपये सालाना कमाता हूँ। अगर आप आईटीआर भरते हैं तो बहुत अच्छी बात है, आपके पास एक इनकम का प्रूफ हो जाएगा। आप इस चीज़ को डालकर यहाँ पे ये कैप्चा जो दे रखा है इसको डालेंगे और आगे बढ़ेंगे। ठीक है, कैप्चा पे क्लिक करने के बाद हमें आगे बढ़ जाना है और जैसे ही हम आगे बढ़ेंगे गाइस हमारे सामने ये CREDIT CARD के ऑफर आ चुके हैं। ये वो CREDIT CARD हैं जो कि मुझे मिल सकते हैं। ठीक है, तो रिकमेंडेड CREDIT CARD मेरे लिए ये बता रहा है कि आप भाई ये सारे CREDIT CARD ले सकते हो, पर मुझे बिल्कुल भी ये नहीं चाहिए। मैं और आगे बढ़ता हूँ, देखते हैं हमारा यहाँ पे फेवरेट कार्ड कहाँ पर है। तो भाई ये रहा हमारा फेवरेट कार्ड जिसके लिए हमने यहाँ इतनी मेहनत करी है, वो है FLIKART AXIS BANK master credit card. ठीक है, तो गाइज मुझे इस CREDIT CARD को APPLY करना है। इस CREDIT CARD को APPLY करने से पहले मैं दो चार बातें आपको ज़रूर बताना चाहूँगा। इस CREDIT CARD को APPLY करते के साथ ही आपको फ्लिपकार्ट का एक बाउचर मिलेगा जो कि पाँच सौ रुपये का होगा, यानी कि वो इनडायरेक्टली आपके पाँच सौ रुपये ही हो गए, आप उससे कोई भी सामान मंगा सकते हैं। और यहाँ पर पाँच परसेंट का अनलिमिटेड कैशबैक, जिसकी वजह से ये CREDIT CARD आज धमाका मचा रहा है। अगर आप फ्लिपकार्ट से कोई भी सामान मंगाते हैं तो आपको पाँच परसेंट का कैशबैक मिलेगा ही मिलेगा। तो गाइज यहाँ पर इसको मैं बता दूं कि यहाँ पर ज्वाइनिंग फीस जो है वो पाँच सौ रुपये प्लस जीएसटी रहने वाली है और एनुअल फीस जो रहेगी वो भी पाँच सौ रुपये प्लस जीएसटी रहने वाली है। इसका मतलब ये है कि जैसे ही आप इस CREDIT CARD को APPLY करेंगे ये CREDIT CARD आपके घर पर आ जाएगा। तो आपको जो पहला बिल जनरेट होगा उसमें आपको पाँच सौ रुपये प्लस जीएसटी लगभग देनी पड़ती है, ठीक है। तो इस बात का बहुत ख्याल रखिएगा। लेकिन कोई ऐसी बात नहीं है क्योंकि हमें पाँच सौ रुपये का एक बाउचर मिल भी जाता है तो वो पैसे हमारे देखा जाए तो लौट कर वापस आ जाते हैं। लेकिन एनुअल फीस जो है वो पाँच सौ रुपये रहने वाली है, तो वो हर साल आपकी कटेगी, ठीक है। तो मुझे इसके बारे में अगर और जानना है तो मैं यहाँ पर क्लिक कर सकता हूँ। यहाँ पर आप इसके बारे में क्या क्या बेनिफिट है वो देख सकते हैं। जैसे ही मैंने इसको क्लिक किया तो मेरा जो मोबाइल नंबर है वहाँ पर एक ओटीपी जाएगा, वो ओटीपी मुझे यहाँ पर डाल देना है। तो गाइज यहाँ पर मैंने ओटीपी डाल दिया है। ओटीपी को डालने के बाद आपको यहाँ पर रेड टिक करना है, यहाँ पर रेड टिक करना है, सबमिट करके इसको आगे बढ़ जाना है। अब आपके सामने एक दूसरा फॉर्म खुलकर आ चुका है। यहाँ पर आपको कुछ अपनी पर्सनल डिटेल्स वगैरह डालनी है, जैसे कि आपका नाम, जो भी आपका नाम है वो आप यहाँ पर डाल सकते हैं, पर वो एज पर पैन होना चाहिए। जो आपके पैन कार्ड में है वही नाम आपका यहाँ पर मैच करना चाहिए, वरना आपका CREDIT CARD APPLY नहीं हो पाएगा। यहाँ पर आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ डालना है कि जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ होगी उसको यहाँ पर डालिए। उसके बाद यहाँ पर आपको जो टाइटल मिला वो मतलब आप मिसेज हैं, मिस्टर हैं या फिर क्या है, मिस्टर एक्स हैं या फिर मिसेज हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैं मिस्टर लगाता हूँ तो मैं यहाँ मिस्टर लगा के आगे बढ़ जाऊँगा। यहाँ पर मदर नेम, जो आपकी मदर का नाम है आपको यहाँ डालना है। यहाँ पर आपको अपनी फादर का नेम डालना है। मैरिटल स्टेटस यानी कि आप सिंगल हैं, मैरिड हैं, वो आपको सिलेक्ट करना है। तो मैं यहाँ पर सिंगल हूँ, मैं सिंगल सिलेक्ट करूंगा। ये करने के बाद दूसरा स्टेप यहाँ पर आता है एड्रेस डिटेल। आपको यहाँ पर अपने घर का एड्रेस डालना है। एंटर रेजिडेंस एड्रेस, मतलब आपका जो घर का एड्रेस है वो आपको इस फॉर्म में फिलअप करना है। यहाँ पर आप अपना एड्रेस डाल देंगे। दूसरी लाइन के लिए यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पर आपको आपका पिन कोड डालना है और यहाँ पर आपको स्टेट सिलेक्ट करनी है और सिटी सिलेक्ट करनी है और अपडेट पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको एंटर ऑफिस एड्रेस, जो ऑफिस एड्रेस है आपको वो सिलेक्ट करना है। यहाँ पर आप अपना ऑफिस का पूरा एड्रेस डालेंगे। सेम प्रोसेस है, यहाँ पर पिन कोड पड़ेगा, यहाँ पर आप अपनी स्टेट को सिलेक्ट करेंगे, आप उत्तर प्रदेश में रहते हैं या कहाँ रहते हैं, जो सिटी है वो यहाँ पर अपने आप आ जाएगी और अपडेट करके क्लिक कर देना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपनी मेल आईडी डालनी है। मेल आईडी डालने के बाद आगे बढ़ जाना है। तो मैं यहाँ पर ये जल्दी से डिटेल डाल देता हूँ, फिर हम आगे बढ़ते हैं। तो गाइस यहाँ पर मैंने अपनी डिटेल्स डाल दी है और आपको यहाँ पर I am not a senior officer और रिलेटिव, इस पर मतलब आपको रेड टिक कर देना और नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है, ठीक है। दूसरा स्टेप आपके पास आता है नेचर ऑफ एम्प्लॉयमेंट, यानी कि आपको जो मतलब आप नौकरी कर रहे हो वो आप क्या है, मतलब सैलरी, अगर आप सैलरी पर्सन है आपको सैलरी मिल रही है तो आप सैलरी पर क्लिक करेंगे, और सेल्फ एम्प्लॉयड है तो आप सेल्फ एम्प्लॉयड पर क्लिक करेंगे। अगर आप सैलरीड पर्सन हैं तो मैं दोनों के लिए बता देता हूँ, आपको यहाँ पर क्लिक करना है।
आपकी नेट एनुअल सैलरी जो कि हमने पहले डाली दी थी, आप कौन से सेक्टर में प्राइवेट लिमिटेड में करते हैं, पब्लिक सेक्टर में, प्रोप्राइटरशिप है, पार्टनरशिप है, क्या है, वो सिलेक्ट करना है यहाँ पर, ठीक है। उसके बाद आपका सोर्स ऑफ फंड क्या है, सैलरी होगी, जाहिर सी बात है सैलरीड एम्प्लॉयड है तो। आपकी इंडस्ट्री के टाइप क्या, आप बैंकिंग से रिलेटेड में है या फिर गवर्नमेंट सर्विस करते हैं या फिर ट्रैवल में है, इंश्योरेंस में है, टेलीकॉम में है या IT sector में है, बीपीओ में है, जो भी सेक्टर आप वर्क करते हैं, जिस भी सेक्टर में आपको सिलेक्ट कर लेना है। कंपनी का नाम एज पर पे स्लिप, यानी कि आपको अपनी कंपनी का नेम डालना है या फिर जिस आप आईटीआर भरते होंगे तो वहाँ पर भी पड़ा होगा तो वो नाम आपको यहाँ पर डालना है। टेनर इन करंट जॉब, आपको कितने साल हो गए वहाँ पे करते हुए, ठीक है। टोटल वर्क एक्सपीरियंस आपको कितना है वो डाल के सबमिट कर देना है। तो ये तो बात हो गई सैलरीड पर्सन की। अब बात कर लेते हैं अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयमेंट है, आप खुद से नौकरी मतलब खुद ही अपना आ, मतलब आपको सैलरी नहीं मिल रही है, आपका खुद का बिजनेस है, आप अपना काम कर रहे हैं, तो उसमें आप क्या करेंगे, ठीक है। सोर्स ऑफ फंड, आपका फंड जो आ रहा है वो कैसा आ रहा है, आपको बिजनेस इनकम हो रही है, एग्रीकल्चर इनकम हो रही है, या फिर आप इन्वेस्टमेंट कर रखा है उस पर आपको इंटरेस्ट मिलता है, वो आपको सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल मुझे बिजनेस इनकम होती है तो मैं बिजनेस इनकम को सिलेक्ट कर लेता हूँ। नेचर ऑफ बिजनेस क्या है मेरा, मेरी किस तरह की बिजनेस है, ठीक है, वो मुझे यहाँ पर देखो, यहाँ पर देखो कितने सारे मैं मनी लेंडर हूँ, रिटेल है, रियल एस्टेट है, स्टॉक ब्रोकर है, एग्रीकल्चर है, दुनिया भर के यहाँ पर आपको वर्क दे रखे हैं। तो जिस भी आप सेक्टर में वर्क करते हैं वो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर अपना सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो गाइज यहाँ पर मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ प्रोफेशनल सर्विस प्रोवाइडर, क्योंकि मेरा काम दरअसल सर्विस प्रोवाइड कराना ही है, मेरा कोचिंग सेंटर भी है, तो मैं वहाँ पर अपना चाहूँ तो अपनी कंपनी का नाम वो मैं यहाँ पर डाल सकता हूँ, क्योंकि मैं आईटीआर भी भरता हूँ तो मेरे आईटीआर में जो भी पड़ा हुआ होगा वो मैं यहाँ पर डाल दूंगा, अपने कोचिंग सेंटर का नेम। और यहाँ पर फिर मुझे सिलेक्ट करना है ओनरशिप टाइप, क्या वो सोल प्रोप्राइटरशिप, क्या वो पूरा मेरा है, क्या पार्टनरशिप में हूँ या फिर वो प्राइवेट लिमिटेड है। तो क्योंकि वो मेरा है इसलिए मैं यहाँ पर सोल प्रोप्राइटरशिप को सिलेक्ट करूंगा और कितने साल से मैं वो बिजनेस कर रहा हूँ ये सिलेक्ट करके मैं आगे बढ़ जाऊंगा, ठीक है। और ये सारी चीज़ें भरने के बाद आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है और आपकी एप्लीकेशन सबमिट हो जाएगी। और that's it दोस्तों, आपको इतना सा ही यहाँ पर करना था। और दोस्तों आप लोग मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा किस किस ने एप्लीकेशन को भर दिया है, और इस बीच आपको एप्लीकेशन भरते टाइम या फिर एप्लीकेशन भरने के बाद कोई दिक्कत आती है तो आप मुझे कमेंट में अपडेट देते रहिएगा। मैं आपकी पूरी कोशिश करूंगा कि मैं अपनी साइड से आपकी पूरी हेल्प कर सकूं इस CREDIT CARD को दिलवाने के लिए।